Hello friends, I am doctor Badri, Dhanwantari physiotherapy clinic से। आज हम डिस्कस करेंगे कि Slip Disc को है किसी को या किसी को back pain है तो उसमें आपको कैसे लेटना है घर पे या क्या-क्या एक्टिविटीज़ नहीं करनी है और लेटते हुए क्या-क्या ध्यान देना है। तो आप सबसे पहले बात करते हैं हम लेटने की, आपको Supine Lying में कैसे लेटना है आपको, ठीक है। तो Supine Lying में अगर सीधा कोई लेटने वाला है तो उसको कैसे लेटना है। तो Supine Lying में लेटने के लिए क्या करना है आपको, आपको पाँव सीधा करके नहीं, पाँव मोड़ के। पाँव मोड़ के हम इसलिए लेट रहे हैं क्योंकि हमारी क्या है, जो आपकी स्पाइन जो है वो आपकी सीधी हो जाएगी और हमारा जो हिप का एरिया है वो पोस्टीरियर टिल्ट हो जाएगा। तो मेन क्या, मेन क्या पॉइंट है कि हमारा जो हिप का जो आपका जो ए एस आई है, जो एंटीरियर टिल्ट हो रहा है उसको क्या करना है, पोस्टीरियर टिल्ट। तो उसमें क्या होगा, आपका पोस्टीरियर टिल्ट होगा। और आपको इसके साथ क्या कर सकते हो, अगर आपको ये कंफर्टेबल पोजीशन नहीं है तो दो पिलो आपको इसके नीचे ऐड करने हैं एंड then relax. इसमें क्या आपका स्पाइन की मसल्स जो है वो भी रिलैक्स है, आपका जो आपका जो स्पाइन का कर्वेचर है वो बिल्कुल स्ट्रेट है और आपका जो, जो टिल्ट है, जो आपका पोस्टीरियर टिल्ट है वो क्या है, एंटीरियर टिल्ट है वो क्या है, पोस्टीरियर टिल्ट हो गया है, ठीक है। तो तीन चीज़ें हमको इसमें आ गई है, आपका एक स्पाइन का बिल्कुल सीधा हो गया है, स्पाइन की मसल बिल्कुल रिलैक्स है और आपका टिल्ट जो है आपका एंटीरियर टिल्ट के बजाय आपका पोस्टीरियर टिल्ट को। तो फर्स्ट पोजीशन क्या है आपको ये करनी है। दूसरी क्या पोजीशन है, साइड लाइन में लेट रहे हैं तो आपको क्या करना है, साइड लाइन में ये नहीं लेट के आपको क्या करना है, दो पिलो क्या करना है आपको प्लेस करना है आपके थाई के बीच में, ठीक है। तो ये पोजीशन आपकी आपके नी पेन वाले पेशेंट को भी चल जाएगी और जो back pain है और जिसको आपका वो रेडिकुलोपैथी है उसके लिए भी, जिसका पाँव में दर्द आ रहा है उसके लिए भी ये पोजीशन बिल्कुल सुटेबल पोजीशन है, ठीक है। तो ये आपकी सेकंड पोजीशन है जो आप घर में कर सकते हैं, ठीक है। इसमें भी क्या है, आपका जो आपका हिप है वो क्या है, पोस्टीरियर टिल्ट है और आपके जो हिप की मसल्स जो हैं वो बिल्कुल रिलैक्सिंग पोजीशन है। थर्ड पोजीशन जो है वो आपकी क्या है, Prone Lying में। तो जिसको Acute Disc bulge है उसको डिस्क अगर अंदर लेके जाना है तो वो आपका छाती के नीचे तकिया रख के ऐसे रिलैक्स करके सो सकता है, पाँव के नीचे तकिया लगानी है, ठीक है। तो इसमें क्या है, तकिया को आपको ये पिलो करके आपको रिलैक्स करके लेटना है, ठीक है। तो ये तीन आपकी पोजीशनिंग होगी, ठीक है। तीन पोजीशनिंग के बाद आपको क्या करना है, अब देखो, अब अगर आपको रेडिकुलोपैथी वाले को अगर रेडिएट कर रहा है पेन तो उसको साइड लाइन में आपको अगर साइड में लेना है तो दोनों पाँव मोड़ के बिल्कुल साइड हो जाना है। तो ये क्या है, कंफर्टेबल पोजीशन है जिससे आप कर सकते हो। जो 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 पोजीशन में जो जिसको भी जो पोजीशन में आपको रिलीफ मिल रहा है, तो ये तीन जो मैंने पोजीशन बताई है इसको आप घर में ट्राई कर सकते हैं। इससे बिल्कुल रेडिएटिंग पेन जो है वो बिल्कुल कम हो जाएगा और आपका जो भी जो भी आपको सिम्टम, जो रेडिकुलोपैथी में सिम्टम या back pain में पेशेंट में सिम्टम होंगे वो इनहिबिट हो जाएंगे। ठीक है, तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड शेयर कीजिए, शेयर कीजिए जिनको back pain सफ़र कर रहे हैं। ठीक है, thank you.